स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के भौतिक विज्ञान पेपर हल के बारे में अध्ययन करेंगे, जो पेपर कोड है 346 जीडी। तो 346 जीडी पेपर को जो है हल करके आज बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी एक एक प्रश्न को जो है अच्छे से समझिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला प्रश्न क्या आया हुआ था। तो प्रश्न नंबर एक है, बराबर द्रव्यमान के गोलों ए एवं बी को क्रमशः प्लस क्यू माइनस क्यू आवेश दिया गया है। यदि आवेशन के पश्चात उनके द्रव्यमान क्रमशः क्या है, यम ए और यम बी हो तो यम ए और यम बी में संबंध होगा। तो यहाँ पर जो गोले जो हैं दोनों मान आपस में क्या हैं, बराबर हैं। यहाँ पे ऊपर ही प्रश्न में दिया दिया गया कि द्रव्यमान आपस में क्या है, बराबर है। मतलब यहाँ पर यम ए का जो मान और यम बी का मान आपस में क्या है, बराबर है। तो इसमें पहले वाला ही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यम ए बराबर क्या हो जाएगा, यम बी। तो इसमें पहला ऑप्शन क्या है, सही है। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन कर रही है, आपतन कोण क्रांति कोण के बराबर होगा, अपवर्तन कोण का मान होगा। तो इसमें चार ऑप्शन दिया गया, पहला 45 है, 90 अंश है, 0 है और 135 अंश है। तो इसमें दूसरा वाला ऑप्शन जो है 90 अंश होगा। तो अगले भाग में संपूर्ण पेपर हल करके बताया जाएगा, इसमें केवल जो है बहुविकल्पी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। यहाँ देख सकते हैं गौ वाला प्रश्न क्या है, परमा हाइड्रोजन परमाणु के वर्ग क्रम को प्राप्त पासन श्रेणी के वर्ण रेखाओं की न्यूनतम तरंग दैर्ध्य होगा। यहाँ पे दिया गया नौ बटा आर है, आर बटा नौ है, नौ आर है और आर बटा तीन है। तो यहाँ पर जो है पासन श्रेणी में जो है न्यूनतम तरंग दैर्ध्य कितना होता है, तो यहाँ पे याद रखेंगे कि यहाँ पर जो है नौ बटा जो है आर हो जाएगा, या पहला वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नौ बटा क्या है, आर होगा। अगला प्रश्न देख सकते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, किसी धातु के कार्यफलन चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, शून्य गतिज ऊर्जा के प्रकाश इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन हेतु आवश्यक विकिरण का तरंग दैर्ध्य होगा। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, तो 1700 है, 1550 है, 3108 है और 750 एंगस्ट्रॉम है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा तीसरा वाला ऑप्शन जो है 3100 जो है आठ जो है एंगस्ट्रॉम हो जाएगा। इसको हल करके जो है आप सभी विद्यार्थी चेक कर लीजिएगा। चेक करने पे जो आंसर आएगा आप सभी विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसमें ऑप्शन जो है तीसरा जो है ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, इकतीस सौ आठ एंगस्ट्रॉम हो जाएगा। अगला प्रश्न जो दिया गया है, विद्युत चुम्बकीय तरंग के वैद्युत एवं चुम्बकीय क्षेत्र सदिश क्रमशः ई एवं बी है, तरंग संचरण की दिशा पर, पर प्रदर्शित होगी। यहाँ दिया गया पहला बी द्वारा, ई द्वारा, बी और ई द्वारा, बी और यहाँ दिया गया चौथा में ई गुणे बी द्वारा। इसमें जो है चौथा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ई गुणे बी जो है ये क्या हो जाएगा, तरंग संचरण की दिशा को क्या करती हैं, प्रदर्शित करती हैं। इसमें चौथा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि यदि आवेश क्यू समान चुंबकीय क्षेत्र बी के समांतर भी वेग से गति कर रहा है, आवेश पे लगने वाला बल का मान ज्ञात कीजिए। तो यह का सूत्र जो है आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे क्या होता है, क्यू भी बी क्या होता है, साइन थीटा हो जाएगा। और यहाँ समांतर की बात कहा जाएगा तो यहाँ पर जो है जीरो अंश रख लेंगे तो साइन जीरो अंश का मान क्या होता है नब्बे, साइन जीरो अंश का मान क्या होता है जीरो हो जाएगा। और जीरो में जो गुणा कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। या यहाँ पर 180 अंश भी रख सकते हैं क्योंकि समांतर कहा गया तो साइन 180 अंश का मान भी क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पर जो है दोनों मान रख सकते हैं, जीरो भी रख सकते हैं और जो है 180 अंश रखेंगे तो इसमें जब गुणा करेंगे तो इसका मान क्या आ जाएगा, शून्य आ जाएगा। इसमें जो है तीसरा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस भाग में जो है सभी बहुविकल्पी प्रश्नों को जो है हल करके बताया गया। अब अगले भाग में जो है इसका संपूर्ण पेपर हल करके बताया जाएगा। आज का ये वीडियो आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।